अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम मोबाइल पे ही अपने 9th से लेकर इंटर के क्लास तक के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और हम उन्हें बिना इंटरनेट के कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, मैथमेटिक्स हो, फिज़िक्स, केमिस्ट्री, chapter wise उसके थ्योरी हो या Mcqs हो, मैथमेटिक्स की हर एक जो एक्सरसाइज है उसके हर एक एक्सरसाइज का सॉल्यूशन हो उसमें, और मैथमेटिक्स की हर एक जो एक्सरसाइज है उसके सारे क्वेश्चन सॉल्यूशन वहाँ पे मौजूद है। फिज़िक्स की अगर एमसीक्यू की बात की जाए या उसके हर एक चैप्टर के नोट्स की बात की जाए तो वो भी आप वहाँ पे chapter wise देख सकते हैं। पहली बार आपके पास इंटरनेट होनी चाहिए उसको डाउनलोड करने के लिए, फिर आप कभी भी offline बिना इंटरनेट के उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सो, पहले हम मोबाइल की स्क्रीन में गूगल क्रोम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और वहाँ पे लिखेंगे adamjee notes। फिर जैसे ही आपको क्लिक करेंगे तो आपके पास उसी वेबसाइट की कुछ लिंक्स सामने आ जाएगी। आप चाहे तो फर्स्ट ईयर को या मैट्रिक को, फ़िलहाल मैं मैट्रिक को ही ओपन करता हूँ। ये ये जो सारे आपके पास सब्जेक्ट सामने आ रहे हैं ये 10th class के नोट्स हैं, इंग्लिश हो चाहे उर्दू हो, मैथ फिज़िक्स हो। सो पहले हम क्या करेंगे, आप इनको चेक कर सकते हैं हर एक को, पर यहाँ पे क्या होगा कि आप इंटरनेट से इस्तेमाल करेंगे। सो जो ये थ्री डॉट्स थी उन पे क्लिक कीजिए, शेयर लिंक जो ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे शेयर वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको कॉपी करनी है इसकी लिंक। सो जब आपने ये लिंक के कॉपी कर लिए तो, तो आप इसके बाद आपके पास जो एप्लीकेशन होना चाहिए वो है offline ब्राउज़र। offline ब्राउज़र आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो सामने आ, आ रहा है, सो मैंने डाउनलोड पहले ही कर लिया है। अगर आप यही नोट्स सारे जो भी हैं आदम जी के, अगर आप किसी बुक में स्टोर से लेते हैं तो यकीन कीजिए आपको बहुत एक्सपेंसिव पड़ सकते हैं। पर मेरा तो यही कहना है कि आप मोबाइल में डाउनलोड अगर कर सकते हैं बिना इंटरनेट के, अगर आप इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं तो यही बेहतर है। सो ये मैंने offline ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन किया है। इस पे जो प्लस वाला जो सिंबल था इस पर आपको क्लिक करना है। फर्स्ट जो लिंक वाला ऑप्शन है, आप यहाँ पे आपको उसको प्रेस करके और उस जो लिंक हमने कॉपी किया उसको यहाँ पे रखना है। नीचे आपको अपना कोई भी इसको नेम देना है। मैं 10th class notes लिख देता हूँ या सिर्फ। सो जैसे ही आपने ऊपर जो लिंक हम कॉपी करके आए थे उस वेबसाइट से ऊपर आपने वो रखी और नीचे आपने अपना कोई भी नेम दे दिया। फिर आपको नीचे डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। सो जैसे आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो एक या दो मिनट्स में ये डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाएगी और फिर, फिर हम उसके बाद देखेंगे कि हम कैसे उन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। सो ये डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है और हम उसको ओपन करेंगे और जिस सब्जेक्ट का हमें वो नोट्स रखने, डाउनलोड करने, आपको उस कौन से भी सब्जेक्ट में जाना है। मैं मैट्रिक की मैथमेटिक्स को ओपन करता हूँ और फ़र्ज़ कीजिए मैं जिस भी एक्सरसाइज को क्लिक करूँगा तो ये डाउनलोडिंग ऑप्शन पूछेगा। हमें डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है। एक बार आप, अगर आपने डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, नेट होनी चाहिए पहली बार, फिर आप offline भी देख सकते हैं। सो ये जो सारी मैट्रिक के हर एक एक्सरसाइज स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं कि उस हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। अगर आप पहली बार देखते हैं तो दूसरी बात, दूसरी बार जब आप ये देखेंगे तो आपके पास चाहे इंटरनेट ना हो, ऑफ हो, आप उसे देख सकते हैं। सो ये मैट्रिक के जो सब्जेक्ट्स की मैथमेटिक्स है, आप जिस भी एक्सरसाइज को ओपन करेंगे तो वो ओपन हो जाएगी और आप जब उसे एक बार देख लेंगे, सारी एक्सरसाइज को देख लेंगे आप, सो वो देखने से ही डाउनलोडिंग खुद ब खुद हो जाएगी। सो यहाँ पे फ़िज़िक्स के नोट्स हैं, लिस्ट वाइज आप देखना चाहेंगे या Mcq, किसी भी चैप्टर का Mcq, यहाँ पे हर एक जो उसका सब्जेक्ट है चैप्टर, chapter wise आप उसके Mcq एक बार देखेंगे और फिर आप कभी भी बिना इंटरनेट के offline देख सकते हैं। तो ये आपको जो कोई offline एप्लीकेशन है आप उसको ओपन करके और यहाँ आके आप उसे देख सकते हैं। सो फ़र्ज़ कीजिए मैं दोबारा आया हूँ गूगल क्रोम में और फर्स्ट ईयर के जो नोट्स थे उनकी लिंक कॉपी कर रहा हूँ। ये जैसे हमने मैट्रिक के नोट्स डाउनलोड किए वैसे ही मैं फर्स्ट ईयर के आपको करके दिखाता हूँ।
सो, जैसे ही हम offline ब्राउज़र एप्लीकेशन में फिर से आएंगे, उसको ओपन करेंगे, तो फिर से आप प्लस के जो लोगो था उस पर क्लिक किया, ऊपर आपने फर्स्ट ईयर वाली जो लिंक है उसको वहाँ पे पेस्ट किया और नीचे आप नेम देंगे फर्स्ट ईयर नोट्स और डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। सो जैसे ही ये डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाएगी आप उसको ओपन करेंगे और जो कोई भी किसी भी सब्जेक्ट का जो नोट्स होंगे आप एक बार देखेंगे यहाँ पे जिस भी चैप्टर का, फिर आप उसको offline भी देख सकते हैं। सो ये फर्स्ट ईयर के जो भी सब्जेक्ट हैं उनके सारी लिस्ट वाइज आ चुके हैं। मैं फ़िज़िक्स के chapter wise देखना चाहता हूँ अगर, तो लिस्ट पे क्लिक करके जो उसका सेकंड चैप्टर है उसको मैं डाउनलोड नाउ करूँगा और ये सारा डाउनलोड हो जाएगा। पर जो मैं यहाँ पे इमेज देखूँगा इंटरनेट के साथ वो ही मुझे offline भी शो होंगी। सो जिनको आपने इंटरनेट पे किसी चैप्टर को ओपन नहीं किया है तो वो आपको offline में ओपन नहीं होगा। फ़र्ज़ की इस पेज को मैंने अभी देख लिया इंटरनेट के साथ, अब मैं कभी भी यहाँ पे आऊँगा तो ये मुझे दिखाई देगा, चाहे मेरी इंटरनेट ऑफ हो। सो ये बहुत ही एक अच्छे किस्म के नोट्स हैं। अगर आप इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आप बिना पैसे खर्च किए बुक स्टोर से यहीं पे ही सारे नोट्स पढ़ सकते हैं।